हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों, Group D के एग्जाम 17 सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं और उसमें से 45 मार्क्स के जनरल साइंस और GK करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चन पूछे जाने हैं। काफ़ी स्कोरिंग सेक्शन है ये, तो मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल जो तो प्रोवाइड करा सकूं और आपको जो तो 45 में एटलीस्ट आप लोग 40 प्लस स्कोर जरूर करें। इस वीडियो में आपके लिए जनरल साइंस के most important question practice solve कराऊंगा। तो यदि आपका Railway Group D के एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को आप जरूर सॉल्व कर लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका प्रैक्टिस मॉक टेस्ट भी हो जाएगा, साथ ही साथ आपके क्वेश्चन भी रेडी हो जाएंगे। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड मैं बहुत सारे एक्स्ट्रा फैक्ट, जो क्वेश्चन से रिलेटेड बहुत सारे जानकारी हैं, उस क्वेश्चन से रिलेटेड चार पांच क्वेश्चन और भी आपको फैक्ट करके बताऊंगा। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इस पूरा वीडियो को आप सॉल्व करके लास्ट में कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ठीक है। और मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं दोस्तों, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं। और मैं वहां पे करेन्ट अफेयर्स की बहुत सारी वीडियोस बनाया हूं, तो वहां पे बनाए गए वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो इसी तरह के Railway Group D एग्जाम की तैयारी के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दें, ताकि आपको इसी तरह के डेली वीडियोज़ मिलती रहे, क्योंकि मैं जनरल साइंस और अन्य Gk से रिलेटेड भी बहुत सारे वीडियोज़ Group D के लिए बना चुका हूँ। और यदि वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों प्लीज़ लाइक करके उत्साह जरूर बढ़ाएं करें। इसको शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, स्टडी ग्रुप में, ताकि उनकी भी मदद हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं, पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव शरीर में जल की मात्रा होती है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? मानव शरीर में जल की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? ऑप्शन है ten percent, twenty percent, five percent या एट्टी परसेंट। राइट आंसर है ऑप्शन डी एट्टी परसेंट, ठीक है। मानव शरीर में जल की मात्रा अस्सी प्रतिशत होती है। आपको बता दें कि जल जो है शरीर के ताप को स्वेदन तथा बाष्पन द्वारा नियंत्रित करता है, ठीक है, पसीना तथा बाष्पन द्वारा नियंत्रित करता है। इसके अलावा यहाँ पे एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है, पीने के पानी में आर्सेनिक विष के कारण कौन सी न-, बीमारी होती है? तो ये होती है कैराटोसिस नामक बीमारी, ठीक है। पीने के पानी में आर्सेनिक विष के कारण कैराटोसिस नामक बीमारी होती है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो मानव शरीर में जल की मात्रा होती है, इसका राइट करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एट्टी परसेंट, ठीक है। दोस्तों Railway Group D एग्जाम के लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पीडीएफ फाइल तैयार की गई है। मात्र तीस रुपये की बुक है। आप इस लि-, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है वेबसाइट का, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। रिवीजन बहुत अच्छी मटेरियल है रिवीजन करने के लिए, ठीक है, देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का सामान्य तापक्रम लगभग होता है। तो जो मनुष्य का सामान्य तापक्रम होता है दोस्तों लगभग वो होता है, ऑप्शन है 98.6 फ़ारेनहाइट, 98 डिग्री सेल्सियस, 68 डिग्री सेल्सियस, 66 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है 98.6 फ़ारेनहाइट, ठीक है। मनुष्य का जो सामान्य तापक्रम होता है लगभग वो होता है 98.6 फ़ारेनहाइट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मानव शरीर में आहार यानी भोजन मुख्यतः पचता है।
ऑप्शन उदर या छोटी आंत, बड़ी आंत या यकृत में। तो मानव शरीर में जो आहार भोजन मुख्यतः पचता है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छोटी आंत में, ठीक है, छोटी आंत में। देखिए आपको बता दें दोस्तों कि जो भोजन का पाचन है वो मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है, लेकिन जो मुख्य रूप से भोजन पचता है वो छोटी आंत में जो है तो यहाँ पर पाचन क्रिया पूर्ण हो जाती है, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों बात करें यकृत की अगर, तो मानव शरीर की सबसे बड़ी जो ग्रंथि है वो है यकृत यानी लीवर। क्वेश्चन क्या बनता है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो वह है लीवर, यकृत, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। उसके अलावा जो लीवर का वजन होता है दोस्तों वो होता है डेढ़ से दो किलो का, ठीक है, वन पॉइंट फाइव से टू के जी तक इसका वजन होता है, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि फाइब्रोनोजन जो है यह प्रोटीन है, इसका उत्पादन लीवर से ही होता है और जो रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है, ठीक है। रक्त का थक्का बनाने में प्रोटीन कौन सी होती है जो लीवर से ही होता है, फाइब्रोनोजन। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, तो मानव शरीर में आहार यानी भोजन मुख्यतः पचता है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी छोटी आंत में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? ऑप्शन है पनीर, पालक, मछली, दूध। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी पालक से, ठीक है। मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? पालक से, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बात करें अगर पनीर की दोस्तों, पनीर में कैल्शियम पाया जाता है और मछली में क्या पाया जाता है? जस्ता, ठीक है, मछली में जस्ता पाया जाता है और दूध में जो होता है सोडियम वगैरह पाया जाता है, ठीक है। तो लोहा जो आयरन है मनुष्य को किससे प्राप्त होता है? पालक, हरी सब्जियों से, ठीक है। और इसके अलावा हरी सब्जी के अलावा सेब, केला, बाजरा से भी जो है तो आयरन मिलता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? मानव के शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में जो तत्व पाया जाता है दोस्तों वो है ऑक्सीजन, ऑप्शन डी राइट, ठीक है, ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर छठा है, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? ऑप्शन है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट जो है पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग से प्रारंभ होता है? तो आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, इसका करेक्ट आंसर है मुंह से, ठीक है, ठीक है। तो भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? मुंह से, जबकि भोजन की जो पूरी क्रिया पूर्ण होती है वो छोटी आंत में यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में जो तो पूर्ण होती है। एट्थ नंबर का क्वेश्चन है, शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी फीमर, ठीक है। अब ये कहाँ पाई जाती है? जांघ की हड्डी है, शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है। वहीं पे बात करें यहाँ पे दोस्तों स्टेपीज की, तो स्टेपीज से रिलेटेड भी अक्सर रेलवे और अन्य एग्जाम में बहुत क्वेश्चन बनता है। स्टेपीज शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी है जो कि कान में पाई जाती है, ठीक है। स्टेपीज शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, कान में पाई जाती है, जबकि फीमर जो है सबसे बड़ी हड्डी है, जांघ में पाई जाती है, शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है, ठीक है। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी फीमर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों नाइन्थ नंबर का, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है?
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यकृत। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, मानव के मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन है 1350 ग्राम। कितना? 1350 ग्राम, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसके अलावा थोड़ा सा ब्रेन के बारे में आपको बता देते हैं। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन आपको बता चुके लगभग साढ़े तेरह सौ ग्राम या चौदह सौ ग्राम। इसके अलावा ईईजी का जो प्रयोग है मनुष्य के मस्तिष्क का कार्य को पता लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है। ईईजी का प्रयोग मस्तिष्क के कार्य को पता लगाने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी प्रमस्तिष्क, ठीक है, प्रमस्तिष्क। अगला क्वेश्चन है, शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है तंत्रिका तंत्र, ठीक है, तंत्रिका तंत्र। और यहाँ पे दोस्तों बात करें गुर्दा की किडनी की, किडनी जो तो उत्सर्जी अंग है और मनुष्य एवं अन्य स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जी अंग है और एक जोड़ा पाया जाता है। और जो वृक्क यानी किडनी का जो वजन होता है दोस्तों होता है 140 ग्राम। कितना? 140 ग्राम। तो शरीर में सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? मनुष्य की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पिट्यूरी, ठीक है, मनुष्य की सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूरी ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है पिट्यूरी ग्रंथि, ठीक है, शरीर में मास्टर ग्रंथि किसका जाता है? पिट्यूरी ग्रंथि। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, आप मानव शरीर में उपरोस्थि को कहाँ पाएंगे? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है जांघ में। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, हम एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है सोलह से अठारह बार। अगला प्रश्न है, टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी टांग में, ठीक है, टीबिया नामक हड्डी टांग में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पित्ताशय, ठीक है, पित्ताशय। अगला क्वेश्चन है, ऑप्थाल्मिक संबंधित है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी आंख से। ऑप्थाल्मिक किससे संबंधित है? आंख से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तत्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? करेक्ट आंसर है कार्बोहाइड्रेट। मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तत्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? राइट आंसर है सेवन पॉइंट फोर। जो पीएच वैल्यू होती है मानव शरीर की रक्त का, वो होता है seven point four. Question number twenty two है, मनुष्य के हृदय की सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट होती है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सेवेंटी टू। अगला क्वेश्चन है, सर्वदाता रुधिर वर्ग है? सर्वदाता रुधिर वर्ग यानी यूनिवर्सल डोनर, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ओ। ओ जो है तो यूनिवर्सल डोनर होता है, ठीक है, जबकि ए बी जो है सर्वग्राही होता है, ठीक है। और आपको बता दें कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने उन्नीस सौ ईस्वी में, ठीक है। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने।
अगला क्वेश्चन है, सर्वग्राहक रक्तदाता का रक्त ग्रुप होता है, ये होता है ए बी। आपको पहले बता चुका हूँ, ए बी जो है तो सर्वग्राहक रक्तदाता का रक्त ग्रुप होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है दोस्तों, एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति खून से दे सकता है, तो एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति खून दे सकता है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल ए बी को, ठीक है। नेक्स्ट है, ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त किसे दिया जा सकता है? तो आपको पहले बता चुका हूँ, जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, सभी रक्त समूह, यानी यूनिवर्सल डोनर होता है ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित द्वारा नियंत्रित होता है, ऑप्शन ए एड्रिनल ग्लैंड द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग डायबिटीज़, ठीक है, डायबिटीज़, मधुमेह रोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, मानव शरीर में क्रोमोसोम यानी गुणसूत्रों की संख्या होती है, ऑप्शन डी फोर्टी सिक्स, ठीक है, फोर्टी सिक्स। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला है दोस्तों, मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? पीएच वैल्यू कितनी होती है? करेक्ट आंसर है सिक्स। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो आपको मैं पहले बता चुका स्टेपीज जो कि कान की हड्डी है, सबसे छोटी हड्डी है, ठीक है, सबसे बड़ी हड्डी फीमर। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है, ऑप्शन सी 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 37 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है, इंसुलिन स्रावित होता है, इंसुलिन का जो स्रावण है किससे होता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पैंक्रियाज यानी अग्नाशय में। नेक्स्ट है, लाल रक्तकण का निर्माण होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अस्थि मज्जा में। लाल रक्तकण का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। अगला प्रश्न है, एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाँच से छः लीटर। एक वयस्क मनुष्य में रक्त की मात्रा कितनी होती है? पाँच से छः लीटर। अगला प्रश्न है, लाल रक्त का आकार होता है, राइट आंसर है ऑप्शन ए गोलाकार। लाल रक्त का आकार होता है गोलाकार। मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है, right answer option B one twenty by eighty. Question number thirty eight है, रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए फाइब्रिनोजेन। आपको मैं पहले बता चुका हूँ रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है, फाइब्रिनोजेन। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, राइट आंसर है ऑप्शन ए ऑक्सीजन का परिवहन, ठीक है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन। लास्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन उपस्थित होता है तो आयरन उपस्थित होता है, ठीक है, हीमोग्लोबिन में आयरन उपस्थित होता है। तो ये थे दोस्तों जनरल साइंस के most important question railway group D के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिए, साथ ही इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को Subscribe जरूर कर लें।
और आप हमारे चैनल प्लेलिस्ट में और वीडियोस में जाके बहुत सारी जनरल साइंस और Group D के लिए बहुत सारे वीडियोस में बना के रखा हूँ, तो आप ज़रूर देख लें, बहुत इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करिए, चैनल Subscribe जरूर करिएगा। चलिए, आपको और नेक्स्ट किस टॉपिक की वीडियो चाहिए प्लीज़ कमेंट जरूर करें। साथ ही इस वीडियो के बारे में बताएं कैसा लगा आपको प्रयास। चलिए, thank you, all the best.